चलिए तो प्यारे स्टूडेंट, Sadguru ITI Buxar, मैं प्रमोद कुमार आज आपको नेक्स्ट एक्सरसाइज रिवाइज कराऊंगा। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए। देखिए एग्जाम्पल नंबर 2.3 में इसके सारे सरफेस को मार्क कर दिया गया है, A B C D E F G H और आई। इन सारे लेटर्स से सारे सरफेस को मार्क कर दिया गया है और उसका एक कोड दिया गया है नीचे में। देखिए पहले तो इसको फ्रंट साइड और टॉप में बांट दिया गया है। ये देखिए एफ का मतलब फ्रंट, एस का मतलब साइड और पी का मतलब प्लान यानी टॉप होता है। A B C D E F G H I तक कोड भी दे दिए गए हैं और उन कोड का न्यूमेरिकल वैल्यू मतलब न्यूमेरिकल कोडिंग पुटअप किया गया है। जैसा देख रहे हैं एफ, एफ यानी फ्रंट में अगर A B C D E F G H I इन सारे नंबर लेटरों में से कोई भी लेटर अगर फ्रंट में आता है तो अगर ए आता है तो ए का कोड 2 होगा, अगर फ्रंट में बी आता है तो बी का कोड 5 होगा, अगर फ्रंट, फ्रंट साइड में सी आता है तो सी का कोड 3 होगा, डी आता है तो डी का कोड 4, ई आता है तो ई का कोड 7, ऐसे ही एफ का 9, ऐसे ही आगे सीरियल से बढ़ता रहेगा। उसके बाद साइड में भी उसी तरह न्यूमेरिकल वैल्यू सब दिया हुआ है कि साइड में आएगा तो ए का कोड 14 हो जाएगा, अगर ए प्लान में आता है यानी टॉप में तो उसका कोड 26 हो जाएगा। तो चलिए हम फ्रंट देखते हैं। फ्रंट में मेरा क्या क्या दिख रहा है। फ्रंट साइड में मेरा देखिए क्या क्या दिख रहा है। फ्रंट में ए दिखेगा, सी दिखेगा, जी दिखेगा। क्या क्या दिखेगा? ए सी जी। चूँकि यहाँ पे फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में बनाया हुआ है इसको, तो ए सी और जी दिख रहा है। तो ए सी जी में फ्रंट में ए का कोड 2 है, तो देखिए ए को 2 से इंडिकेट किया गया है। फिर फ्रंट में सी दिख रहा है तो सी को 3 से इंडिकेट किया गया है, और जी दिख रहा है तो जी को 1 से इंडिकेट किया गया है। तो 1 2 3 से ऐसे इंडिकेट कर दिया गया है। इसके बाद हम आपको ऐसे ही आगे बढ़ाते हुए ले चलते हैं। इनके ऊपर जो लीडर लाइंस दे के एरो हेड बना के four five six seven eight nine लिखा हुआ है, वो क्या है? बहुत सारे लोगों को मतलब इस ये कंफ्यूजन है, बहुत सारे बच्चों ने हमको बताया था। देखिए, मेरा फ्रंट साइड में ए जो दिख रहा है उसमें एच वाली लाइन टच कर रही है, आई वाली लाइन टच कर रही है। तो हम देखते हैं कि एच वाली लाइन ए के ऊपर कहाँ टच कर रही है। तो एच का कोड फ्रंट में एट है, एच का कोड कितना है फ्रंट में एट है। देखिए एच वाली लाइन को एट से इंडिकेट किया गया है। फिर जी वाली लाइन भी ऊपर में, एफ वाली लाइन सॉरी एफ वाली लाइन ऊपर में टच कर रही है, तो एफ का कोड नाइन है तो उसको नाइन से इंडिकेट किया गया है। और ऐसे ही हम आगे बढ़ते जाएं तो सेवन सिक्स फाइव सारी लाइनें हैं। अब चलिए हम थोड़ा सा आपको साइड व्यू का और प्लान यानी टॉप व्यू के बारे में बता देते हैं। तो मेरा साइड व्यू में साइड व्यू से बी डी और ई दिखेगा। क्या क्या? बी डी और ई दिखेगा। तो बी का कोड कितना है साइड व्यू में? बी का कोड इलेवन, तो इलेवन पुट करेंगे। डी का कोड डी का कोड भी यहाँ पे पुट किया गया है। डी का कोड कितना है? ट्वेल्व, तो डी को ट्वेल्व से देखिए हम साफ स्पष्ट लिखा हुआ है एस एस यानी साइड में डी का कोड ट्वेल्व है तो ट्वेल्व लिखा गया है। और ई का कोड टेन है, ई का कोड साइड में टेन है तो ई हमको साइड से दिख रहा है इसलिए इसको टेन से इंडिकेट किया गया है। और बाकी सारी की जो लाइनें हैं वो आपको हमने बता दी। ठीक ऐसे ही अगला आप प्लान व्यू का इंडिकेशन करके और जो ये कोडेड दिए हुए हैं जैसे कि ninety twenty twenty one twenty three twenty two ये सब लिखा हुआ है, इन सब के आगे कि नाइन्टी किस लेटर का कोड है, ट्वेंटी वन किस लेटर का कोड है। जैसे इसमें नाइन्टी लिखा हुआ है, नाइन्टी किस लेटर का कोड है, ट्वेंटी वन किस लेटर का कोड है, ट्वेंटी किसका कोड है, वो सारे लेटर ऐसा फिगर बना के इसमें भर के और ग्रुप में हमको व्हाट्सअप कीजिएगा या फिर एक वीडियो के माध्यम से मेरे पास बना के भेजिएगा। धन्यवाद। फिर हम आगे अगला एग्जाम्पल देंगे।